वन्दे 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 भारत माता की मन्च पर विराजमान, भार्तिय जनता पार्टी के सभी वरिष्ट नेतागान, पस्चिम मंगाल के, कोलकता के, बहनों और भाईयों को मेरा साधर प्रणाम, राजनीति जीवन में सैकड़ो रेलियों को संबोधन करने का सवभाग्य मिला, लेकिन इतने बड़े लंबे कारकाल में मैंने कभी इतने बड़े विशाल जन समू का हमें आशिरवाद मिला हो, ऐसा द्रश्य मुझे आज देखने को मुझे है। जब मैं हेलिकॉप्टर से देख रहा था मैदान में तो जगा नजर नहीं आ रही हैं। लेकिन मैं देख रहा था सारे रास्ते कितने भरे पड़े हैं। लोग भागते हुए इधर की तरब चल रहे हैं। मैं नहीं मानता हूँ को वो पहुच पाएंगे। मैं फिर एक बार इतनी बड़ी तादाद में आप आशिरवाद देने के लिए आएं। मैं भारतिय जनता पार्टी के सभी कार्यकरताओं की तरब से आपको साधर फिर से एक बार प्रणाम करता हूँ। पंगाल की इस धर्ती ने हमारे संस्कारों को उरजा दी है। पंगाल की इस धर्ती ने भारत की आज़ाजी के अंदोलन में नए प्रान भूके है। पंगाल की इस धर्ती ने ज्यान विज्यान में भारत का गवरो बढ़ाया है। पंगाल से निकले महान व्यक्तित्वों ने एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना को शसक्त किया है। पंगाल की इस धर्ती ने एक विधान, एक निशान, एक प्रधान के लिए बलिदान देले वाले महान सपूत हमें दिया। ऐसी पावन मिट्टी को मैं अनेक अनेक बार नमन करता हूँ। साथियों, यह मेरा सवभाग्य है कि आज इस अइतिहासिक ब्रिगेड ग्राउन पर मुझे फिर एक बार आपके आशिरवाद परप्त करने का आउसर मिला है। ब्रिगेड ग्राउन के आसपास एक तरफ स्वामी विवेकरन जी का जन्मस्तान है। दूसरी तरफ नेता जी सुभाज बाबु का निवास्तान है। एक तरफ महर स्री स्री अरविंद्यों का जन्मस्तान है। तो दूसरी तरफ डॉक्टर शामा प्रशाद मुखर जी का जन्मस्तान है। ये कोलखाता, बंगाल और पूरे भारत की बहुत बड़ी प्रेरणा सली है। बीते दशकों में, ब्रिगेड ग्राउंड में, अनेको बार ये नारा गुंजा है। ब्रिगेड चलो। सुना है ना, ब्रिगेड चलो। इस ग्राउंड ने अनेक देश भक्तों को देखा है। लेकिन ये ग्राउंड बंगाल के विकास में, रोडाट काने वालों का भी गवा रहा है। बंगाल की भूमी को 2400 घंटे हरताल और बंद में जौक देने वालों की नीतियां और साजी से भी इस ग्राउंड ने देखी है। इन लोगों ने बंगाल की इस महान भूमी का जो हाल किया, वो पीड़ी दरपीड़ी बंगाल के लोगों ने सहा है। बरदास किया है। लेकिन ये बंगाल के लोगों की महानता है। ये बंगाल के लोगों की अदम में इच्छा सकती है। कि उन्होंने बंगाल में परिवर्तन की उम्मिदों को कभी छोड़ा नहीं। बंगाल ने परिवर्तन के लिए ही ममता दीदी पर भरोसा किया था। लेकिन बीदी और उनके काडर ने आपका ये फरोसा तोड़ दिया। आपके सपनों को चूर चूर कर दिया। ये वो लोग हैं जिन्होंने बंगाल का विश्वास तोड़ा। इन लोगोंने बंगाल को अपमानित किया। यहां की बेहन बेटियों पर अच्चाचार किया। लेकिन ये लोग बंगाल की उमीद यहां के लोगों का होसला कभी भी तोड़ नहीं पाए। आज जो यह जन्सागर मौजूद है वो इस उम्मीद की इस होसले की जीती जाती तस्वीर है। बंगला चाय उन्नोती बंगला चाय शंती बंगला चाय प्रगोतोशिन बंगला बंगला चाय शोनेर बंगला मैं देख रहा हूँ इस बार के विधान सभाद चुनाव में एक तरफ T.M.C. है लेप कॉंग्रेस है उनका बंगाल विरोधी रवईया है और ये चुनाव ऐसा है कि दूसरी तरफ खुद बंगाल की जनता कमर कस करके खड़ी हो गई है आज भाजपा को आशिरवाद देने के लिए लाखों लोगों का यहां आना लाखों लोगों का पुरे प्रदेश भर में निरंतर आशिरवाद बनाए रखना सामान्य मानवी हो बंगाल के बाउदिक जन हो कला जगत के लोग हो सभी अपना प्रेम अपने आशिरवाद बरसा रहे हैं सब के दिल में एक ही इच्छा है हमारा बंगाल विकास की नई उंचाही पर पहुँचे आज तो हमारे बीच बंगलार छेले मिठुन चकरवर्ती जी भी है उनकी जीवन गाथा संगर्श और सफलता के अध्भूत उदारनों से भरी हुई है अपने सफलता का पुन्ट